असलाम लेकूम वेलकम टू के लेक्सी विलोग आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही जबर्दस्त रेसिपी यह रेसिपी है कंप्लीट डाइट एग की हां हां डाइट एग की डाइट इस तरहां से क्यूंकि इसके अंदर हम लोग एक यूनीक इंग्रीडियंट जो डाइट के लिए यूज होता है और आपको डाइटिंग से रिलेटेड और भी बहुत सारी टिप्स मिलेंगी कि आप किस तरहां से कर सकते हैं अगर आपके पास ग्री इन नहीं है तो रड ले सकते हैं यह एक ट्रमाटर है बरीक चॉप एक प्याज है चोटा मेडियम इसका एक अदद यह एक अंडा बीट करके रखा है हमने यह जो है वन पिंच ओफ कलवंजी है यह हो यह दार्चीनी का पाउडर है तो जो दार्चीनी आपको हल्प करेगी अंदर से फैट को रिमॉफ करने में यह है और यह रट्चीरी पाउडर है ठीक है यह है चाह फुबही है के अचाहई पन आष्टे का टाईम है लिए हे बनारियों आज़्ता जल्दी जल्दी ये एक एक को फटा-फट शारा कूछ डालकर के स्पीड फटफ पकड़ लिया है और काम की के जल्दी जल्दी काम हो जाए और आप लोग भी मेरा इसमें साथ त्होड़ा सा पानी तोड़ा सा एसमें डाइगा पानी को मर्लो 12 जो तींट्रॉप्स यह शूरा के आपके निसाले दें हैंनों पर पैक्ली तोड़ा से मिक्सप ओगानी रहेगा अच्छा जी अब हमने ले लिया है नों स्थिक पैन इसमें हम डाल रहे हैं हाफ टी स्पून के बराबर जो है यह अलिवन है इसको स्प्रेड कर लेंगे पैन हमारा ओल्रडी गर्म है और यह देखो स्टार्टिंग में आप दो लीजिएगा फिर आइस साइस को कम कर दीजिएगा अगर वाइट प्रेड ले रहे हैं तो कोशिच कीजिए के ब्राउन ने तो मल्टी क्रेम ले ले तो आपको उसमें भी जो है बहुत अच्छे न्यूट्रियंट्स मिल जाते हैं ब्राउन जाते हैं जी मुझसे ने खाई जाती ब्राउन ब्रेड तो आप ये देखें कि आपको उप्शन तो मिल रहा है ना ब्रेड का भई तेखें जब इसकी वन साइड डन हो जाएगी देखना हमें इसको चक्करना जब एक साइड से पक जाएगा तो फिर आप इसकी साइड को फ है का तो ईसको प्लतें गहिसे अदेखर हो तक है आप चाहो हो तो इसमें चिकन डाल सकते हो, auकर चिकन स्टें ब्रेकफास्ट रर्स पीहे तो कर दो तो आपको परक का दी का हैविस्ट मिल ओना चाहिए आपके बाकी मील छोटे होने चाहिए और ये त squirrel साथ ही इस तरह प्यारा ओर्ड जीज अंडा है यह देखो मास्यालो की तरह खुबसूरत अंडा और साथ में पर ब्रैद में लिए हैं यह गर्वालों के साथ ही इक तरह यह कुछ यह रिक अपने चाहे हैं ब्रैड है इस तरह नूडल्स बनने हैं उस पर फंडा बन रहा है नाश्ट कि यार हमें भी डाइट करवाओं डाइट में तो काफी कुछ खाने को मिलता है तो आजकर हम उनको बिपने साथ डाइट दे रहें चाहिए हम दूद वाली पीते हैं तो ये दूद पती है भी इसका कलर थोड़ा दम पे आ आ जाता तो फिर इसको डालते हैं और ये वैसे मैंन होता एक आपका स्नैक टाइम है फिर दूसरा आपका फिर लंच है फिर आपका स्नैक टाइम है और फिर डिनर है आपका सबसे हैविस्ट मील आपका ब्रेक फास्ट होना चाहिए आपका नाश्ता सबसे हैवी होना चाहिए नाश्ता सबसे हैवी होना चाहिए नाश्ता सबसे जिनका कम है वो एक स्लिए है अगर वो जो एक प्रॉक तो खैर कम नहीं करना लेकिन चेंज ही तो करना है तो आप लोग फाइट से ब्राउन ब्रेट पर जंप करेंगे और जो है होल वी टाटा लेंगे इस तरह के चीन्जिज थि चोटी-चोटे आपको करने एंपने लाइफ तो आपका आपने देख लेना है कि आपको कितना आपकी भूख कितनी है आपको बुका नहीं रहना बस यह इसी फाइनल हुक है और अब हम इजादत दीजिए द्वाओं में याद रखेगा सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो मुरे